अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। Let's get started.
Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक इनक्रिप्टेड messaging app जिसका नाम है signal मैसेंजर ऐप। और क्या ये व्हाट्सएप से बेहतरीन है, जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं signal मैसेंजर ऐप आखिर है क्या और इसे whatsapp killer क्यों कहा जा रहा है। देखिए, इसका एक मेन रीज़न है व्हाट्सएप की नई यूज़र पॉलिसी, जो कि 8 फरवरी 2021 से पूरे इंडिया में लागू हो जाएगी। और इसके लागू होने के बाद आपको व्हाट्सएप की टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा, वरना आपको व्हाट्सएप डिलीट करना पड़ेगा। व्हाट्सएप की नई पॉलिसी का आप पर क्या असर होता है? सबसे पहला, खर्च से आपका स्टेटस तय होगा, फिर वैसे ही विज्ञापन आपको दिखेंगे। दूसरा, फ़ोन के आईपी एड्रेस से पता लगेगा कि आप कब, कहाँ और किधर जाते हो। तीसरा, व्हाट्सएप आपके स्टेटस को पढ़कर फेसबुक पर सजेशन देगा, क्योंकि फेसबुक व्हाट्सएप की एक पेरेंट कंपनी है। चौथा, कंटेंट पर नज़र रखकर उसका एनालिसिस किया जाएगा। और पांचवा, किस ग्रुप में कितने मेंबर एक्टिव है उसे क्या, उसे ये भी पता रहेगा आप क्या शेयर कर रहे हो, आपका बैंक डिटेल, सारी जानकारी व्हाट्सएप के पास रहेगी। और दूसरी बात, messaging app पर ख़त्म होती प्राइवेसी भी इसका एक मेन कारण है। फेसबुक मैसेंजर के पास आपकी 30 से भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन और डेटा है, जहाँ की जबकि व्हाट्सएप के पास आपकी 15 से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन और डेटा रहता है। टेलीग्राम के पास तीन और आई मैसेज जो कि आईफोन का एक प्रोडक्ट है उसके पास चार तरह के यूज़र डेटा रहते हैं, जबकि signal messaging app जो कि एक इनक्रिप्टेड messaging app है उसके पास सिर्फ आपका मोबाइल नंबर रहता है और एक नॉन प्रॉफिट एप्लीकेशन है। अब बात करते हैं signal app के फाउंडर कौन है, तो moxie marlinspike नाम के अमेरिकन क्रिप्टोग्राफर और इसके को फाउंडर है brain acton, जो कि व्हाट्सएप के भूतपूर्व फाउंडर भी रह चुके हैं। 10 जनवरी 2018 को इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया था। Signal app व्हाट्सएप से बेहतर है या नहीं? मैं कहूँगा signal app व्हाट्सएप से लाख गुना बेहतर है, क्योंकि यहाँ पे व्हाट्सएप अपने यूज़र्स को फेसबुक के साथ पर्सनल डेटा शेयर करने के लिए फोर्स कर रहा है। यहाँ तक कि elon musk जो कि स्पेस एक्स और टेस्ला के मालिक है, उन्होंने यहाँ तक कह दिया है कि आप एक स्मॉलर इनक्रिप्टेड messaging app को यूज़ कर सकते हो। और ये 7 जनवरी 2021 का आर्टिकल आप देख रहे हो।
इससे रिलेटेड मैंने एक पहले भी वीडियो बनाई थी व्हाट्सअप वर्सेस टेलीग्राम। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो आप आई बटन पे उस वीडियो को देख सकते हैं, मैं यहाँ पे लिंक दे दूंगा। तो कुल मिलाकर बात करते हैं, signal messaging app व्हाट्सअप का एक बेहतरीन अल्टरनेटिव हो सकता है अगर आप चाहो तो। अगर आप नहीं चाहते हो तो व्हाट्सअप की को यूज़ कर सकते हो, ये आपकी मर्जी है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखते रहने के लिए मेरे चैनल XavByte को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.